Hello Friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel A1 technology में। Friends, अगर आप अपने घर के लिए एक फ्रिज लेने जा रहे हैं तो जरा रुकिए, इस video को देखते हुए जाइए। हो सकता है इस video में दी हुई जानकारी आपके काम आ जाए और आप एक सही रेफ्रिजरेटर का चुनाव कर सकें, क्योंकि मार्केट में जब आप निकलेंगे तो बहुत सारे फ्रिज आपको देखने को मिलेंगे। Friends, तरह तरह के फ्रिज हैं, लाल हैं, हरे हैं, नीले हैं, पीले हैं, कई कंपनियां हैं, कई ब्रांड्स आ चुके हैं इस मार्केट में जो आपको कंफ्यूज करके रख देंगे। तो Friends, आज के इस video में मैं आपको कुछ ऐसे टेक्निक बताऊंगा, कुछ ऐसे तकनीक बताऊंगा जिससे आप अपने रेफ्रिजरेटर का सही चुनाव कर सकते हैं और गलत चुनाव से भविष्य में होने वाली कई परेशानियों से आप आज ही मुक्ति पा सकते हैं, बच सकते हैं। तो Friends, video में लास्ट तक बने रहिएगा, video को बिना स्किप करे हुए देखिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि कोई आपसे कोई खास जानकारी छूट जाए और आपको बाद में पछताना पड़े। तो Friends, आइए जल्दी से शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। Friends, जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा चैनल टेक्निकल से रिलेटेड है, तो सबसे पहले मैं आपको रेफ्रिजरेटर के टेक्निकल पार्ट की जानकारी दूंगा। तो Friends, फ्रिज लेते समय सबसे पहले आपको ये पता करना है कि उस फ्रिज का कंप्रेशन, इवेपोरेशन और कंडेंसेशन कैसा है। आपको डीलर से ये पूछना है कि इसका कंप्रेशन कैसा है, इसका कंप्रेसर कैसा है, इवेपोरेशन और कंडेंसेशन कैसा है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि फ्रिज का टेम्परेचर चार से पाँच डिग्री सेल्सियस के अंदर ही होना चाहिए और फ्रीजर का जो टेम्परेचर है वो जीरो डिग्री सेल्सियस से कम होना चाहिए, क्योंकि कुछ फ्रिजों में इस तरीके का पैमाना नहीं होता है, तो जिसकी वजह से एक बोतल पानी को ठंडा करने में कई घंटों लग जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी बिजली की बर्बादी होती है और, और आपकी पॉकेट भी साथ-साथ ढीली होती रहती है। अब मैं आपको दूसरे पॉइंट के बारे में बताता हूँ। तो Friends, फ्रिज में दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट होता है मेन बॉडी का और दूसरा पार्ट होता है उसके फ्रीजर का। तो फ्रिज लेते समय आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि आपको हमेशा अस्सी इस टू ट्वेंटी या सेवेंटी इस टू थर्टी रेशियो का ही फ्रिज लेना है, ताकि जिसमें कि 80 जो होगा वो आपकी मेन बॉडी का रेशियो होगा और 20 जो होगा वो आपके फ्रीजर का रेशियो होगा। ये लीटर्स में होता है Friends. तो इससे क्या होगा कि फ्रीजर छोटा और मेन भाग हमेशा बड़ा होना चाहिए, मेन भाग जो मेन पार्ट है उसका वो हमेशा बड़ा होना चाहिए, फ्रीजर हमेशा छोटा होना चाहिए। इससे क्या होता है कि फ्रिज को आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग कंट्रोल कर सकते हैं Friends. मतलब कि जैसे कभी आपको ये लगे कि फ्रीजर में आपको कूलिंग की ज़्यादा आवश्यकता है तो आप मेन बॉडी से कूलिंग को फ्रीजर में ट्रांसफर कर सकते हैं, और कभी आपको लगे कि मेन बॉडी में आपको कूलिंग की ज़्यादा आवश्यकता है तो आप फ्रीजर की कूलिंग को मेन बॉडी में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो Friends, है ना ये कमाल का फीचर। तो आपको फ्रिज लेते समय इस बात का जरूर ध्यान रखना है। अब Friends चलते हैं थर्ड पॉइंट की ओर, पर उससे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि video में लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि आखिरी वाली टिप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और कमाल की होने वाली है। तो Friends, अब बात करते हैं कि पावर कंजम्पशन की। जब आप एक इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदने जा रहे हैं तो आपको बिजली की खपत को भी ध्यान में रखना है कि आपकी वो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक सामान जो आप परचेज करने जा रहे हैं वो आपकी कितना पावर कंज्यूम करेगा। ऐसा तो नहीं कि बहुत ज़्यादा बिजली का बिल आ जाए। तो इसलिए आपको ऐसे फ्रिज का चुनाव हमेशा करना है जिसमें inbuilt inverter technology power compressor unit लगा हुआ हो पहले से, वो इनबिल्ट हो। अब आप पूछेंगे कि इस चीज़ से क्या फ़ायदा है, तो Friends मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इनबिल्ट इन्वर्टर technology यूनिट जो होती है ये आपके फ्रिज के पावर को लगातार ऑप्टिमाइज करती रहती है। आपके फ्रिज में जो ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होता रहता है, उस झंझट से आपको हमेशा के लिए राहत मिल जाएगी और आपका फ्रिज हमेशा अपने तापमान के अकॉर्डिंग अलग अलग स्पीड पर चलता रहेगा, जिससे कि 30 से 40 परसेंट की बिजली की बचत 100 परसेंट होने ही होने वाली है। मतलब 30 से 40 परसेंट की बिजली की बचत तो होनी ही होनी है। और मैं बता दूं फ्रेंड्स कि फ्रिज की जो पावर कंजम्पशन के हिसाब से ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जो कंपनी है वो रेटिंग करती है। तो आप जिस भी फ्रिज में फाइव स्टार की रेटिंग अगर देखते हैं तो ये समझ लीजिए कि उसको फाइव स्टार की rating bureau of energy efficiency company ने दी है और ये फ्रिज औरों की अपेक्षा कम बिजली खींचने वाला फ्रिज है। तो कोशिश ये करिए कि आप फोर या फाइव स्टार रेटिंग वाले फ्रिज ही परचेज करिए, इससे आपका पावर कंजम्पशन कम होगा। फ्रेंड्स, चौथी टिप में मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि देखिए, जितने भी फ्रिज होते हैं वो सारे फ्रिज कार्बन को रिलीज करते हैं, पर मार्केट में अब इको फ्रेंडली फ्रिज भी आ चुके हैं जो अन्य फ्रिजों की अपेक्षा कम कार्बन रिलीज करते हैं। तो अगर आपकी पॉकेट अलाउ कर रही है तो आप इको फ्रेंडली फ्रिज को ही प्रेफर करें, उसको ही परचेज करें। इससे क्या होगा कि आपका फ्रिज कम कार्बन को रिलीज करेगा और फ्रिजों की अपेक्षा। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं last but not the least point या टिप की। तो फ्रेंड्स, फ्रिज लेते समय आपको हमेशा अपने परिवार के साथ जाना चाहिए। इससे क्या होता है कि इससे आप डीलर के जो डीलर जो आपको मैनिपुलेट करता है उससे बच करके आप अपने परिवार के साथ आपस में डिस्कशन कर सकते हैं कि कौन सा फ्रिज हमें लेना चाहिए अपने फैमिली के लिए या कौन सा नहीं लेना चाहिए। इसमें आपको बहुत बड़ी मदद मिलती है डिस्कशन करने में। और फ्रिज मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि फ्रिज आपको हमेशा डार्क कलर में ही लेना चाहिए, आपको लाइट कलर का फ्रिज नहीं लेना चाहिए। ये मैं रिकमेंड करता हूं कि आपको हमेशा डार्क कलर का फ्रिज लेना चाहिए। उससे क्या होता है कि आपका फ्रिज बाहर से कम गंदा दिखाई देगा और हमेशा आप जब भी इसको साफ करेंगे तो हल्के हाथ से भी अगर आप उसको साफ करते हैं तो वो हमेशा के लिए वो चमकदार और नया बना रहेगा। और फ्रेंड्स, मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान ही नहीं बल्कि घर का कोई भी सामान आप परचेज करने जाएं मार्केट में तो हमेशा अपने बजट को जरूर ध्यान में रखें कि आपको अपने बजट के अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग कौन सा सामान आपको परचेज करना है या कौन सा नहीं है। जो आपके फिटमेंट में बैठे वही सामान आपको परचेज करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को यूजफुल और हेल्पफुल लगी होगी। हो सकता है मेरी इस वीडियो से आपको अपनी फैमिली के लिए एक अच्छा फ्रिज का चुनाव करने में मदद मिले। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और नीचे दी हुई बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी लेटेस्ट और अपडेटेड वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए love you all, take care, thank you.